अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, आज की वीडियो में हम एक NECK DESIGN बनाएंगे जिसके लिए मैंने ये पेस्टिंग पेपर ले लिया है। अब हम इस पर हम अपना नेक का डिज़ाइन ड्रॉ करेंगे। इसके लिए मैं पहले ये इसको फोल्ड कर लेती हूँ। ये देखिए 4 इंच पर मैं इस तरह से मार्क करूँगी इसमें, और 6.5 इंच पर मैं इसको इस तरह से मार्क करूँगी। इस तरह से करने के बाद हम इसको इस तरह लाइन मिला करके एक बॉक्स बना लेंगे। अब हम नीचे की साइड भी ये हमने 10 इंचज़ पर मार्क कर लिया है। अब हम यहाँ पर 1 1 इंच पर इस तरह से मार्क करेंगे और फिर हम इसके जो ये मार्क हैं इन सबको मिला करके एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इस तरह से ये लाइन ड्रॉ करके हम थोड़ा सा इधर कर्व बनाएंगे और एक थोड़ा सा इधर करके हम इसको एक शेप दे देंगे। इस तरह से शेप देने के बाद अब हम इसको 1 1 इंच पर फिर से बाहर की साइड मार्क करेंगे और इसको इस तरह से मार्क करने के बाद ऐसे ही आ, स्केल से लाइन मिला करके फिर हम इसकी कटिंग करेंगे। आप मेरी वीडियो को पूरी देखिएगा, तभी इसका डिज़ाइन भी आपको समझ आएगा। और जल्दी से अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, मेरी वीडियो को पूरी देखिएगा और लाइक भी ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को भी हिट कीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए अब हम इसकी कटिंग करते हैं। मैंने इसमें पिन लगा लिए हैं ताकि ये हिले नहीं, और वरना ये हिल जाता है तो हमारे गले की जो फिनिशिंग है वो ख़राब हो जाती है। इसलिए जब हमने ये थोड़ा सा इस तरह से शेप का गला बनाया है तो इसमें हमें पिन लगा लेंगे तो हम इसकी बहुत अच्छी से इसकी जो कटिंग भी होगी और इसकी शेप भी अच्छे से आ जाएगी। ये देखिए इसको इस तरह से खोल लेते हैं और जो बीच का पेपर है इसको अभी हम संभाल करके रखेंगे। ये देखिए मैंने इसको इसलिए बीच में चिपकाया था ताकि जैसे हमने ये गला कटिंग किया है और ये इधर उधर नहीं गया, ये हमारा बिल्कुल इसके साथ चिपकाया है तो ये बिल्कुल एक साथ चिपका है, इधर से उधर से फैला नहीं है ये गला। फिर मैंने इसे बीच का जो है वो हटा दिया। अब इसकी कटिंग करने के बाद हम साइडों से इसको फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड हम सफाई से ही करेंगे क्योंकि हम इस नेक को जो है बाहर की तरफ को पलटेंगे, इसलिए। अब हमने यहाँ पर एक सिलाई लगा लेनी है इसके ठीक बराबर में, ताकि तब हम जब हम अपने इसकी नेक की डिज़ाइनिंग करें तो हमें ये आराम से इसमें मार्क दिखाई दे कि हमें कहाँ पर अपनी डिज़ाइनिंग करनी है। ये देखिए मैंने इस तरह से कर ली है।
अब मैंने ये शलवार का ट्राउज़र का कपड़ा लिया है और उसके साथ मैंने पेस्टिंग पेपर ले लिया है। इसको मैंने फ़ोल्ड करके एक क्रीज़ बनाई है ताकि हमारे पास ये आड़ी पट्टियाँ जो हैं आराम से एक एक तरीके से आ जाए मतलब। और अब हम इसको इस तरह से मैंने वन वन इंच पर मार्क किया है और इस तरह से ये लाइन बना दी है। लाइन बना करके मैंने ये वन वन इंच पर इस तरह से कट कर ली है। ये देखिए, ये बहुत सारी स्ट्रिप मेरी तैयार हो गई हैं। अब इनको मैं इस तरह से फ़ोल्ड करूँगी और बिल्कुल किनारे किनारे सिलाई लगा लूँगी। इसके बाद मैंने 3.2 इंच पर मैंने इसको कट कर लेना है। इसी तरह मैं ये सारी जो पट्टियाँ हैं वो कट कर लूँगी। ये देखिए, सब हमने बिल्कुल एक बराबर कर ली हैं और इसको इस तरह से कर्व दे करके इस तरह फोल्ड करेंगे। थोड़ा हम इसको खींच करके और थोड़ा पानी लगाकर फोल्ड करेंगे और प्रेस कर देंगे तो ये बिल्कुल हमें जो शेप चाहिए ये उसी शेप में हमारी सेट हो जाएंगी। इनको हल्का सा गीला किया है मैंने और आड़ा ही कपड़ा इसमें लेना है, आड़ा ही हमने पेस्टिंग पेपर लेना है, तभी जाके ये अच्छे से होंगी। और ये मेरे पास लेस है, इस लेस में से मैंने इसके फ्लावर कट कर लिए हैं। अब मैं इन फ्लावर को इस तरह से लगाऊंगी कि तीन फ्लावर की जो ये पत्तियां हैं वो मैंने बाहर की तरफ रखी हैं और दो मैंने अंदर की तरफ रखी हैं। जो अंदर की तरफ दो आई हैं ये तो हमारी गले में हो जाएंगी और कट जाएंगी, लेकिन जो बाहर की साइड मैंने ये तीन पत्तियां उधर की साइड की हैं वो हमारे गले में डिज़ाइन बनाएंगी। इस तरह से मैं ये थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस छोड़ करके और इस तरह से लगा लूँगी। एक साइड तो मैंने लगा ली है, दूसरी साइड भी इसको इसी तरह से लगा लेना है। और अब जो मैंने ये कर्व बनाए हैं, ये जो हाफ सर्कल बनाए हैं मैंने, इनको इस तरह से रख करके थोड़ा थोड़ा गैप छोड़ करके एक फ्लावर से लेके दूसरे फ्लावर तक हम इसको इस तरह से लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से फिर हम पहले फ्लावर से लेके दूसरे फ्लावर तक इस तरह लगाएंगे। बाहर की तरफ भी इसकी जो हमें रखना है ये बिल्कुल बराबर रखना है, एक साथ रखना है। इसी तरह से मैं इसके पूरे गले पर ये लगा लूँगी। ये देखिए ये बिल्कुल सही सही से आ जाएंगे एक फ्लावर से लेके दूसरे फ्लावर पर इस तरह से। जैस-, जैसे मैंने इस साइड लगाए हैं इसी तरह मैं ये दूसरी साइड भी लगा लूँगी। ये देखिए इधर भी लगाते हैं। ये मैंने इस तरह से इनको स्टिच कर लिया है।
ये देखिए, अब हम इसको कमीज़ पर पिन अप कर लेते हैं। ये मैंने लेफ़्ट मतलब उल्टी साइड पर इसको रखा है और उल्टी साइड से मैंने ये गला सीधी साइड की तरफ को पलटना है। और अब मैं इसके पिन निकाल देती हूँ। ये देखिए, मैंने सीधी साइड पलट लिया था और जिस लेस में से मैंने फ्लावर निकाले थे उस लेस को मैं इस तरह से कट कर दूँगी। ये हमें इस तरह की चाहिए, जो वेस्ट था मैंने वो निकाल दिया है। और इसको इधर थोड़ा थोड़ा रखने के बाद थोड़ा थोड़ा हम इसको बाहर निकालेंगे, थोड़ी डिज़ाइनिंग इसकी बाहर निकलती हुई, और इसको इस तरह से रख करके हम इसमें स्टिच लगा देंगे। ये देखिए, इससे एक बड़ा अच्छा सा डिज़ाइन बनके हमारा ये तैयार हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से। ये देखिए, ये मैंने सब निकाल दिया है और जो मैंने इसमें रफ स्टिच की थी वो भी मैंने निकाल दी है। अब ये जो मैंने एक कपड़ा लिया है ये मैं नीचे लगाऊंगी और सात इंच पर मैंने इसको मार्क कर लिया है क्योंकि मैं गले की गहराई सात इंच रखूँगी। और इस कपड़े को देखिए इस तरह से रख करके हम यहाँ पर स्टिच लगाना शुरू करेंगे। इसको बिल्कुल बराबर बराबर रखना है कि हमारी जो ये सर्कल हैं ये भी हाफ सर्कल बराबर बराबर आए, ठीक एक आमने सामने, और ये फ्लावर भी हमारे ठीक आमने सामने आते रहें। अब हम इसको इस तरह से रख करके इसमें स्टिच लगाते हैं। ये देखिए इस तरह से इसमें ये गला इस तरह से आ गया है। और अब हम यहाँ पर जो ये हमारे हाफ सर्कल हैं इस पर हम पर्ल लगाएंगे, लेकिन उससे पहले हम यहाँ पर जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे थोड़ा-थोड़ा छोड़ करके कट कर देंगे। ये देखिए इस तरह से ये पर्ल है मेरे पास, जो ये हाफ सर्कल है इसमें जो नेक में आए हुए हैं वहाँ पर मैं ये लगा दूँगी। एक मैं आपको लगा करके दिखा देती हूँ और इसी तरह मैं ये चार और लगा लूँगी, मतलब ये पांच पर्ल हमारे नेक में सामने आ जाएंगे। अच्छे से पक्का कर देना है ताकि ये खुले नहीं, इस तरह लगा लेंगे। ये देखिए अब हमारा नेक बन के तैयार हो गया है और उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you.